हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? एक बार पुनः स्वागत है आप सभी का हमारे अपने YouTube channel Shiv coaching classes पर। उम्मीद करते हैं दोस्तों आप सभी मस्त होंगे, बेहतर होंगे, आप सभी की पढ़ाई भी अच्छे ढंग से चल रही होगी। आज की इस वीडियो हम देखेंगे class twelfth biology NCERT chapter five दोस्तों हमारा चल रहा है, जिसमें आज की इस वीडियो में हम देखेंगे जीनोम एवं जीनोमिक्स क्या होती है। देखिए छोटा सा टॉपिक है लेकिन पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से काफी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि कई बार आपके पेपर में पूछा भी गया है कि जीनोम एवं जीनोमिक्स किसे कहते हैं, और साथ ही साथ कभी-कभी जीनोमिक्स के अनुप्रयोग भी पूछा जाता है। तो चलिए सीधे वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए जीनोम अथवा जीनोमिक्स की यदि हम बात करते हैं तो सबसे पहले तो बात करते हैं जीनोम की। जीनोम की जीनोम की यदि हम डिफिनेशन देखें तो देखिए पर्टिकुलर कोई भी जीवधारी हो तो उस जीवधारी के अंदर जो भी जीन उपस्थित होते हैं, इसके अलावा जो भी अनुवांशिक पदार्थ यानी कि जेनेटिक मटेरियल्स जो भी उपस्थित होते हैं, तो जीवधारियों के अंदर उपस्थित समस्त जीनों या अनुवांशिक पदार्थों को ही हम उसका क्या कहते हैं, जीनोम कहते हैं। तो किसी भी जीवधारी के अंदर कुल कितने जीन उपस्थित हैं और जितने अनुवांशिक पदार्थ उपस्थित हैं, इनको ही सामूहिक रूप से क्या कहते हैं, जीनोम कहा जाता है। जीनोम की यदि हम बात करते हैं तो जीनोम मुख्य रूप से दो ही प्रकार के हो सकते हैं। जीनोम या तो डीएनए हो सकता है या तो आरएनए का बना हो सकता है। तो आरएनए का जो जीनोम होता है वो बेसिकली आरएनए विषाणुओं में अधिकतर पाया जाता है, क्योंकि जो आरएनए होता है वो अधिकतर प्लांट वायरस में पाया जाता है। तो जी जीनोम जो होता है वो डीएनए या आरएनए का बना होता है। तो यहां पे सबसे पहले तो आपको डेफिनेशन देखनी है कि जीवधारियों के अंदर उपस्थित जो भी समस्त जीन होते हैं या जो समस्त अनुवांशिक पदार्थ हैं उनको ही सामूहिक रूप से जीनोम कहा जाता है। और जीनोम की यदि बात करते हैं कि जीनोम बना किससे होता है, तो जीनोम या तो डीएनए का बना हो सकता है या तो आरएनए का, क्योंकि न्यूक्लिक अम्ल तो दो ही प्रकार के होते हैं, डीएनए और आरएनए। तो न्यूक्लिक अम्ल यानी जो भी अनुवांशिक पदार्थ उपस्थित होगा उसमें या तो डीएनए होगा या तो आरएनए होगा। तो जीनोम जो होता है वो तो डीएनए का बना होता है या तो फिर आरएनए का बना होता है। देखिए जीनोम शब्द की यदि बात करते हैं तो ये जो जीनोम टर्म है इसको सबसे पहले हैंस विंकलर नामक साइंटिस्ट ने 1920 में इसका सबसे पहले प्रयोग किया था। तो सबसे पहले तो आपको इसका याद रखना है कि जीनोम शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया, तो हैंस विंकलर नामक साइंटिस्ट ने किया था 1920 में, मतलब 1920 में सबसे पहले हैंस विंकलर ने जीनोम शब्द को प्रतिपादित किया। इसके बाद यदि बात करते हैं जीनोम की, तो देखिए जीनोम के अंतर्गत बेसिकली नाभिकीय जीनों के साथ साथ माइटोकॉन्ड्रियल एवं क्लोरोप्लास्ट डीएनए को भी सम्मिलित किया जाता है, या ये हम ये कहें कि किया गया है। तो देखिए जीनोम के अंतर्गत केवल नाभिक के अंदर या केंद्रक के अंदर पाए जाने वाले जीनों को शामिल ना करके अपितु माइटोकॉन्ड्रिया में तथा क्लोरोप्लास्ट यानी कि हरित लवक के अंदर उपस्थित डीएनए को भी शामिल किया गया। किसके अंतर्गत? जीनोम के अंतर्गत। तो जीनोम में ना केवल नाभिक के अंदर उपस्थित नाभिक के अंदर उपस्थित डीएनए को शामिल किया गया है, बल्कि माइटोकॉन्ड्रिया क्लोरोप्लास्ट के अंदर जो उपस्थित जो भी डीएनए होता है उसको भी जीनोम के अंतर्गत शामिल किया गया है। तो जीनोम के अंतर्गत यहाँ पे आपने क्या देखा कि नाभिक के अंदर उपस्थित डीएनए को शामिल किया गया है, साथ ही साथ जो माइटोकॉन्ड्रिया और क्लोरोप्लास्ट के अंदर उपस्थित डीएनए होते हैं इनको भी शामिल किया जाता है। देखिए, प्रत्येक जीनोम में क्या होता है कि जीवधारियों के शरीर को बनाने तथा उसकी विभिन्न क्रियाओं के संचालन संबंधी जीन पाए जाते हैं, क्योंकि जीनोम का मतलब ही होता है एक तरह से जीनों का समूह। तो जीनोम के अंतर्गत वे सभी प्रकार के जीन आते हैं जो कि जीवों के शरीर को बनाने तथा उनकी विभिन्न क्रियाओं का संचालन करने में सक्षम होते हैं। ऐसे सभी जीन किसके अंदर पाए जाते हैं? जीनोम में। तो जीनोम में सभी जीवधारियों के शरीर को बनाने तथा उनसे विभिन्न क्रियाओं के संचालन संबंधी जो जीन होते हैं वो जीनोम के अंतर्गत आते हैं। मतलब जीनोम है क्या? तो एक प्रकार से जीनों का समूह ही तो है। तो जीनों के समूह में तो सभी प्रकार के जीन आते हैं। कुछ जीन ऐसे होते हैं जो कि जीवों के शरीर को बनाने में काम आते हैं, कुछ जीन ऐसे होते हैं जो कि अंदर की कई सारी मेटाबॉलिक क्रियाओं के संचालन संबंधी भी काम करते हैं। तो प्रत्येक जीनोम में जीवधारी के शरीर को बनाने तथा उनसे संबंधित विभिन्न क्रियाओं को संचालन संबंधित भी जीन पाए जाते हैं। इनके एग्जाम्पल की यदि बात करते हैं तो देखिए, मानव में स्पेशली यदि हम बात करें तो मानव जीनोम में क्या होता है कि तीन बिलियन से भी अधिक डीएनए क्षारक युग्म पाए जाते हैं। जो मानव जीनोम है उसके अंतर्गत तीन बिलियन से भी अधिक डीएनए क्षारक युग्म पाए जाते हैं, जिसमें से तीस हजार के समथिंग जो क्षारक होते हैं, नाइट्रोजनी क्षारक जो होते हैं, वो युग्म या जीन सक्रिय होते हैं। तो टोटल यदि मानव जीनोम में बात करें तो तीन बिलियन से भी अधिक डीएनए क्षारक युग्म पाए जाते हैं। मतलब जीनोम में इतने कुल मिलाकर के डीएनए क्षारक युग्म पाए जाते हैं, जिनमें से तीस हजार क्षारक युग्म ही क्या होते हैं, जो जीन होते हैं वो क्या होते हैं, सक्रिय होते हैं। पाए जाते हैं कितने, तीन बिलियन के समथिंग। लेकिन जो डीएनए के अंदर उपस्थित क्षारक होते हैं उनमें से केवल तीस हजार नाइट्रोजनी क्षारक या क्षारक जो युग्म होते हैं, या आप कह सकते हैं जीन, ये क्या होते हैं, सक्रिय होते हैं। तो तीन बिलियन में से केवल कितने सक्रिय होते हैं, तीस हजार, यानी थर्टी थाउजेंड। इसके बाद देखिए, जीनोम की यदि हम संरचना एवं कार्यों का अध्ययन करते हैं तो जीनोम की संरचना एवं कार्यों का जो अध्ययन होता है ये क्या कहलाता है, जीनोम विश्लेषण कहलाता है, या इसी को हम क्या कहते हैं, जीनोमिक्स कहते हैं। तो जीनोम को आपने क्या देखा कि जीवधारियों के अंदर उपस्थित समस्त जीनों या अनुवांशिक पदार्थों को ही हम क्या कहते हैं, उसका जीनोम कहते हैं। और जीनोम की संरचना एवं कार्यों का अध्ययन ही क्या कहलाता है, जीनोमिक्स कहलाता है। तो इतनी सारी चीजें आपको जीनोम या जीनोमिक्स से संबंधित ध्यान में रखना है। सबसे पहले तो आपको जीनोम की डेफिनेशन याद रखनी है कि जीवधारियों में उपस्थित समस्त जीनों या अनुवांशिक पदार्थों का जो क्रम होता है या अनुवांशिक पदार्थों को ही हम उसका क्या कहते हैं, जीनोम कहते हैं।
जीनोम बेसिकली डीएनए या आरएनए का बना हो सकता है। जीनोम शब्द का प्रतिपादन सबसे पहले हैंस विंकलर ने किया था। जीनोम के अंतर्गत केवल नाभिकीय जीनों को तो शामिल किया ही गया है, साथ ही साथ माइटोकॉन्ड्रिया और क्लोरोप्लास्ट के डीएनए को भी जीनोम के अंतर्गत शामिल किया जाता है। और जीनोम के अंदर ऐसे ऐसे जीन पाए जाते हैं जो कि जीवों के शरीर के निर्माण करते हैं तथा साथ ही साथ जीवों के शरीर में कई सारी क्रियाओं को संचालन करते हैं। इसके बाद आपने एग्जाम्पल में क्या देखा कि जैसे मानव जो जीनोम है उसमें तीन बिलियन से भी अधिक डीएनए क्षारक युग्म पाए जाते हैं या जीन पाए जाते हैं, जिसमें से तीस हजार के समथिंग जीन ही क्या होते हैं, एक्टिव यानी कि सक्रिय होते हैं। और जीनोम की संरचना एवं कार्यों का अध्ययन ही क्या कहलाता है, जीनोमिक्स कहलाता है। इसके बाद देखिए यहां पे हम देखेंगे कि जो भी जीनोमिक्स के अनुप्रयोग होते हैं, जीनोमिक्स का कहां कहां पे अनुप्रयोग हो सकता है वो हम आपको बताने वाले हैं। तो देखिए जीनोमिक्स का जो अनुप्रयोग होता है, सबसे पहले जीनोमिक्स का यदि हम अनुप्रयोग देखते हैं तो इनके द्वारा मानव अनुवांशिकी को समझने में मदद मिलती है। जीनोमिक्स के द्वारा किसी प्रकार से मानव से संबंधित जो भी जेनेटिक्स होते हैं या जो भी अनुवांशिक लक्षण है उनको समझने में मदद मिलती है, क्योंकि जीनोम में ही तो क्या होती है, जीनों के द्वारा ही तो अनुवांशिक लक्षण निर्धारित होते हैं। और गुणसूत्र जैसे कि अनुवांशिकता के वाहक होते हैं, मतलब एक पीढ़ी से दूसरे पीढ़ी तक जो अनुवांशिक लक्षणों को ले जाएंगे वो गुणसूत्रों के माध्यम से आएंगे। गुणसूत्रों पर जीन उपस्थित होते हैं जो कि वंशागत पीढ़ी दर पीढ़ी लक्षणों का निर्धारण करेंगे और उनमें ही क्या होते हैं, डीएनए होते हैं। तो कुल मिलाकर के आपने यहां पे क्या देखा कि पहला जो जीनोमिक्स का अनुप्रयोग है वो क्या होता है कि इनके द्वारा मानव के अनुवांशिकी को समझने में मदद मिलती है। दूसरा जीनोमिक्स का अनुप्रयोग क्या है कि इसकी सहायता से जो भी वंशागत बीमारियां होती है उनसे बचने तथा उनसे बचने में मदद मिलती है। तो ये चीजें आपको ध्यान में रखनी है। दूसरा यूजेस क्या है कि इसकी सहायता से जो वंशागत बीमारियां होती है उनसे भी बचने में मदद मिलती है, क्योंकि जीन के अंदर यदि कोई गड़बड़ी है तो इसका पता लगा करके वंशागत बीमारियों से भी बचा जा सकता है। तीसरा यहां पे अनुप्रयोग क्या है कि इसकी सहायता से जो अनुवांशिक विकृति होती है, किसी प्रकार से जेनेटिक मटेरियल्स में या अनुवांशिक लक्षणों में यदि कोई विकृति होती है उसका भी उपचार किया जा सकता है। और इसके बाद आखिरी इसका अनुप्रयोग क्या है कि इसके अध्ययन से जो ट्रांसजेनिक जीव होते हैं, मतलब जो अनुवांशिक रूप से रूपांतरित जीव होते हैं, उनको पैदा करने में या उन जीवों को पैदा करने में या उत्पन्न करने में भी सहायता मिलती है। तो इस प्रकार से जीनोम या जीनोमिक्स किसे कहते हैं तथा साथ ही साथ जीनोमिक्स के अनुप्रयोग क्या होते हैं, ये कई बार आपके पेपर में पूछा भी गया, इसलिए पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। उम्मीद करता हूं दोस्तों वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और कमेंट जरूर कीजिएगा, साथ ही साथ दोस्तों के बीच शेयर कीजिएगा। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।